चलो दोस्तों, शुरू करते हैं Sone Ka Mahal. दुष्ट जादूगर का दूसरा भाग है दोस्तों, इसलिए पहले वो ज़रूर पढ़ना है। खुद मेरे को इतनी अच्छी स्टोरी लगी, इसलिए मैंने तुरंत इसको तुरंत डालने की सोची। बहुत ही अच्छी कहानी लगी, ध्यान से सुनना। ये पहले भाग की स्टोरी कई भाई नहीं पढ़ पाते तो ये स्टोरी पढ़ सकते हैं आप। थोड़ी देर पॉज रखता हूँ मैं इसको, आप आराम से पढ़ सकते हैं। चलो फिर शुरू करते हैं। और टास लगाता हुआ भयानक राक्षस बिना राजकुमार की ओर ध्यान दिया उसके घोड़े की ओर बढ़ा। उपसाद यह भी दुष्ट जादूगर चामुंडो का कोई मामूली जाल मालूम पड़ता है, यह मेरे घोड़े की ओर बढ़ रहा है। फिर घोड़े को अपने भयानक पंजों में दबोच वह तालाब की ओर जाने लगा। हो हो हा, तगड़ा शिकार मिला। ठहरो, मेरे घोड़े को छोड़ दो वरना जान से हाथ धो बैठोगे। फिर इससे पहले कि वह विचित्र भयानक राक्षस पुनः तालाब में समा जाता, राजकुमार ने तेजी से आगे बढ़कर तलवार की भरपूर चोट उस पर की। दुष्ट तो इस तरह मानेगा आ। परंतु घायल होने के बावजूद भी राक्षस घोड़े को लेकर तालाब में छलांग लगाने में सफल हो गया। वो ठहर दुष्ट, मेरे प्यारे घोड़े को मत ले जा, वापस लौट जा वरना तुम्हारी भी खैर नहीं। और अगले ही पल वह राजकुमार की नज़रों से ओझल हो गया। कमबख्त मेरे प्रिय घोड़े को ही ले गया, अब तो पैदल ही बाकी का सफर तय करना होगा। चलते चलते सांझ हो गई, तभी उसे दूर कोई चीज टिमटिमाती दिखाई दी। इस वीराने में रोशनी, शायद यहाँ कोई रहता है, चलकर देखना चाहिए, हो सकता है रात काटने की जगह मिल जाए। राजकुमार उस स्थान पर पहुंचा। आश्चर्य, केवल दीपक, क्या माजरा हो सकता है। अचानक दीपक बुझ गया और निकट से कुछ सिंहों सिंहों की आवाज, सिंहों के भयानक घुराट उभरी। गुर्र, सिंहों की घुराट, कहीं यह भी कोई मायावी चक्कर तो नहीं। तभी तीन सिंहों ने न जाने कहां से निकलकर राजकुमार पर आक्रमण किया, लेकिन राजकुमार सावधान था। वह बहादुरी से उनका मुकाबला करने लगा। गुर्र, भागना मत दोस्तों, आज तुम्हें भी मालूम हो जाएगा कि शेर पर सवा शेर किसे कहते हैं। और शीघ्र ही उसने उन तीनों को मार गिराया। सच मानना दोस्तों, मुझे तुम्हारी मौत का बहुत अफसोस है। तभी मृत शेरों के शरीरों से धुएं का विशाल गुबार उठा और राजकुमार और राजकुमार उसमें घिर गया। उफ, यह क्या मुसीबत है। कुछ देर बाद जब वह धुआं छटा, वो धुएं का मार्ग। और कुछ सोचकर राजकुमार गजराज धुएं के उस अजीबोगरीब मार्ग पर बढ़ चला। वो यह मार्ग तो किसी ठोस धरती की तरह ही लग रहा है, लेकिन सावधान रहना चाहिए। हो सकता है यह भी उस उस दुष्ट जादूगर का ही कोई मायावी जाल हो।
जब धुएँ का वह मार्ग समाप्त हुआ तो राजकुमार गजराज ने स्वयं को एक ऊँचे पहाड़ के सामने खड़ा पाया। यह तो वही पहाड़ है। चिड़िया रानी ने कहा था कि एक ऐसे ऊँचे पहाड़ के दूसरी ओर मौजूद तालाब में बसे Sone Ka Mahal में जादूगर चामुंडा रहता है। लेकिन रात हो चुकी है, थक भी चुका हूँ, अतः रात यही काटनी चाहिए। सुबह तरोताजा होकर चढ़ाई करूँगा। और राजकुमार रात वही काटने के उद्देश्य से किसी सुरक्षित स्थान की खोज करने लगा। जल्दी ही कोई गुफा ही मालूम पड़ती है, देखूँ देखूँ शायद रात यहीं सुरक्षित कट जाए। काफी भयानक मुख है इसका, लेकिन भीतर चलकर देखूँ। भीतर पहुँचने पर गुफा तो काफी लंबी मालूम होती है, लेकिन है दुर्गंधपूर्ण। फिर तभी फिर फिर अभी राजकुमार उस मार्ग पर कुछ ही आगे बढ़ा होगा कि तभी उसकी दृष्टि एक तरफ पड़े एक ढेर पर पड़ी। अरे यह क्या, मानव हड्डियाँ और खोपड़ियाँ! तभी पीछे से आती एक आवाज़ को सुन वह चौंक कर तेजी से पलटा। वो गुफा का मुंह बंद हो रहा, जरूर कोई खतरा है। मुझे जल्दी बाहर निकल जाना चाहिए, वरना किसी चूहे की तरह फंस कर रह जाऊंगा। परंतु उसके गुफा के मुख तक पहुंचने से पहले द्वार पूरी तरह बंद हो गया। उफ, अब क्या होगा? इस दुर्गंधपूर्ण स्थान पर मैं कब तक होशो हवास पर काबू रख सकूंगा? फिर शीघ्र ही राजकुमार का सोचा हुआ सच होने लगा। उफ, दम घुटा जा रहा, शायद अब न बच पाऊं। और कुछ ही देर बाद वह बेहोश होकर धरती पर लुढ़क गया। बेचारे राजकुमार गजराज को क्या मालूम था कि जिसे वह कोई विचित्र गुफा समझे हुआ था, वह वास्तव में गुफा नहीं बल्कि एक विशालकाय मगरमच्छ नुमा जानवर का खुला हुआ मुंह था। राजकुमार को निगलने के पश्चात वह भयानक जानवर तेजी से रेंगता हुआ एक दिशा में चल पड़ा। जब काफी समय तक राजकुमार गजराज वापस न लौटा और न ही उसकी ओर से कोई समाचार मिला तो राजा सूर्य सूर्यराज दोनों रानियां और राजकुमार सिंह राज नाना नाना प्रकार की चिंताओं से ग्रस्त हो दुखी रहने लगे। एक दिन जब वे शोक में डूबे बैठे थे कि सफेद चिड़िया वहां आई। आहा चिड़िया रानी, जल्दी मेरे बेटे का हाल बताओ, कहाँ है वह? मुझे दुख है राजन, राजकुमार भी उस दुष्ट जादूगर की कैद में फंस गया है। कहकर चिड़िया उड़ गई और तब आ हाय मेरे लाल, धीरज रखो बहन, पिताजी और गजराज के बिछोह में राजा सूर्यराज सख्त बीमार पड़ गए। बहुत इलाज किया गया, लेकिन राजा की हालत दिन प्रतिदिन बिगड़ती चली गई। अंत में हकीम और वैद्य भी निराश हो उठे। कैसी तबीयत है पिताजी की वैद्यराज जी? हम अपनी हम अपनी पूरी कोशिश कर चुके हैं राजकुमार, उन्हें बचाने का अब केवल एक ही उपाय है कि राजकुमार गजराज को किसी तरह भी उनके पास ले आ, आया जाए। जब राजकुमार सिंह राज ने यह जाना कि उसके पिता भाई गजराज के जाने आने पर ही ठीक हो सकते हैं तो भैया को किसी भी तरह से उस दुष्ट जादूगर की कैद से छुड़ा कर लाना ही होगा, लेकिन चुपचाप जाना होगा क्योंकि वहां जाने की मुझे कोई आज्ञा नहीं देगा।
और एक रात राजकुमार बिना किसी को बताए तलवार ले अपने घोड़े पर सवार हो जादूगर चामुंडा के Sone Ka Mahal की ओर चल पड़ा। वो जंगल आ गया, लेकिन जंगल के निकट पहुँचते राजकुमार के दिमाग में सहसा एक विचार आया, इस दिशा से जंगल से होकर आगे बढ़ने पर सभी को खतरा पेश आया, क्यों न मैं मार्ग बदल कर इस जंगल को पार करूं। और उस विचार के आते राजकुमार सिंहराज ने अपना घोड़ा दूसरी दिशा में दौड़ा दिया, दूसरी दिशा में मोड़ दिया। हो सकता है दुष्ट जादूगर ने केवल इसी रास्ते पर अपना मायावी जाल फैला रखा हो और अन्य मार्ग सुरक्षित हो। चलते चलते रास्ते में उसे एक छोटा सा आदमी मिला। ठहरो ए घुड़सवार, ठहरो। तुम कौन हो भाई और क्या चाहते हो? मेरा नाम भस्मा है, मैं काम की तलाश में निकला हूँ। क्या तुम मुझे कोई काम दे सकते हो? क्या सोचने लगे श्रीमान? वो काम चाहता, लेकिन भला यह मेरा क्या काम लेकिन भला यह मेरा क्या काम कर पाएगा? फिर मैं अपने राजमहल में नहीं, दुष्ट जादूगर चामुंडा की खोज में जा रहा हूँ। क्या सोचने लगे श्रीमान? भाई तुम तो बहुत छोटे कद के व्यक्ति हो, मेरा क्या काम कर पाओगे? मेरा काम तो कोई बहादुर या शक्तिशाली व्यक्ति ही कर सकता है। काम का संबंध इंसान के लंबाई चौड़ाई को से नहीं बदर बल्कि उसकी बुद्धि और साहस से आंकना चाहिए। अच्छा, यदि ऐसी बात हो बता तुम क्या काम कर सकते हो? मैं किसी को भी भस्म कर देने की शक्ति रखता हूँ। क्या इसका प्रमाण दे सकते हो? हाँ, आओ मेरे साथ। राजकुमार सिंहराज घोड़े से उतरकर उसके साथ चल दिया। बोना बक, भकमा उसे लेकर एक विशाल पेड़ के सामने पहुंचा। अब देखो मेरी शक्ति का कमाल। ठीक है, दिखाओ। दूसरे क्षण बोने ने अपना मुख उस विशाल पेड़ की ओर करके खोल दिया। कड़कड़, वो अद्भुत। कुछ ही देर बाद वह समूचा वृक्ष जलकर राख में बदल गया। उसकी यह अद्भुत शक्ति देख राजकुमार मन ही मन प्रसन्न होता हुआ बोला, वाह भाई, तुम तो वास्तव में काम के आदमी हो। इसलिए आज से तुम हमारे विशेष नौकर हुए। मैं शक्तिपुर का राजकुमार हूँ। प्रति माह तुम्हें सोने के एक हजार दिनारे दिया करूँगा। मुझे स्वीकार है राजकुमार। और फिर राजकुमार उसे साथ लेकर आगे चल पड़ा। वे दोनों काफी देर तक चलते रहे। एक स्थान पर बोना भकमा बोला, राजकुमार, यहाँ से कुछ दूर ही मेरा मंझला भाई पवना रहता है। वह भी आपके काम का व्यक्ति सिद्ध हो सकता है। यदि आप चाहे तो उसे भी अपने यहाँ नौकर रख सक रख लीजिए। ठीक है, उसे भी बुला लाओ। कुछ देर बाद भी बक कुछ देर बाद ही भकमा अपने मझले भाई पवना को लेकर लेकर वापस लौटा। वह भी कद में भस्मा जितना ही था। प्रणाम राजकुमार, मेरा नाम पवना है। मैं जहाँ चाहे उड़कर पहुँच सकता हूँ।
क्या तुम अपनी बात प्रमाणित करके दिखा सकते हो? अभी लीजिए राजकुमार। कहकर बौने पवना ने जैसे अपने हाथ हवा में ऊपर किए, वैसे वैसे ही वह आकाश में उड़ने लगा। वाह, यह भी वास्तव में काम का आदमी सिद्ध हुआ। आकाश में एक चक्कर लगाने के पश्चात पवना नीचे उतरा और राजकुमार के सामने हाथ जोड़कर खड़ा हो गया। ठीक है भाई, तुम भी काम के आदमी निकले। आज से एक हज़ार सोने के दिनारों पर तुम्हारी भी नौकरी पक्की। राजकुमार की जय हो। राजकुमार उन दोनों को लेकर आगे बढ़ा। फिर चलते चलते दूसरी दिशा से खौफनाक जंगल के निकट जा पहुँचे। हमें इस जंगल के दूसरी ओर पहुँचना है। पवना तुरंत झुकता हुआ बोला, यह कौन सा मुश्किल काम है राजकुमार? घोड़े को यहीं छोड़िए और बैठ जाइए दोनों मेरे कंधों पर। अभी पार करा देता हूँ यह जंगल। वाह, इससे बढ़िया और क्या बात हो सकती है। चलो भस्मा। परंतु तभी बड़ा भाई भस्मा कुछ ध्यान कर बोल उठा, ठहरिए राजकुमार, यदि आप बुरा न समझे तो मेरे सबसे छोटे भाई दूरदर्शी को भी नौकरी पर रख लीजिए। वह पास ही में रहता है और मुझे विश्वास है कि वह भी आपके काम का आदमी सिद्ध होगा। वो अच्छा जाओ, उसे भी ले आओ, लेकिन जल्दी लौटना। और राजकुमार की आज्ञा पाकर बकमा पवना के कंधे पर सवार हो एक तरफ़ उड़ चला। कितने विचित्र शक्ति के स्वामी है बोने भाई। मैंने साधारण बोने समझकर कितनी भारी भूल कर रहा था। कुछ देर बाद पवना वापस लौटा। वो ले आए अपने छोटे भाई को। राजकुमार, यह यह मेरा सबसे छोटा भाई दूरदर्शी है। प्रणाम राजकुमार। तुम्हारी क्या विशेषता है दूरदर्शी? मैं ज़मीन के भीतर अथवा किसी भी स्थान को अपनी आँखों से भेद कर एक स्थान से दूसरे स्थान तक दूर दूर तक आसानी से देख सकता हूँ राजकुमार। अच्छा तो बताओ इस जंगल के पार तुम्हें क्या दिखाई दे रहा है? अभी लीजिए राजकुमार। दूरदर्शी ने जंगल की ओर निगाह घुमाई। अगली क्षण उसकी आँखों से ज्योति निकली और जंगल को भेदती चली गई और वह बताने लगा, राजकुमार, इस जंगल के उस पार एक बहुत ऊँचा पहाड़ दिखाई दे रहा है। उस पहाड़ के पीछे एक तालाब है और तालाब में दूरदर्शी ने जो कुछ जंगल जंगल के दूसरी तरफ़ के बारे में बताया, उसे सुनकर राजकुमार को समझते देर नहीं लगी कि वह वास्तव में दूरदर्शी है और किसी भी वस्तु को भेद कर दूर तक देखने की उसमें शक्ति है। बस बस भाई, मुझे तुम्हारी बात का विश्वास हो गया। अतः आज से तुम भी एक हज़ार दिनारों पर हमारे नौकर हुए। राजकुमार अमर रहे, राजकुमार की जय हो। मेरे विचार से अब हमें देर न कर इस जंगल को पार करना चाहिए। क्यों पवना, तुम तैयार हो? हाँ राजकुमार, आप तीनों मेरे कंधों पर बैठिए। राजकुमार ने घोड़ा वहीं छोड़ा और पवना उन तीनों को अपने कंधे पर बिठाकर जंगल के ऊपर से होता हुआ आकाश में उड़ चला। राजकुमार, आखिर आप जंगल पार कहाँ जा रहे हैं? क्या बताने का कष्ट करेंगे? अवश्य।
और राजकुमार ने उन्हें सारी कहानी सुना दी। सारी कहानी सुन सबसे बड़ा भाई भस्मा बोला, निश्चिंत रहे राजकुमार, हम तीनों भाइयों के रहते हुए दुष्ट जादूगर चामुंडा आपका बाल भी बांका नहीं कर पाएगा और आपको अपने उद्देश्य में अवश्य सफलता मिलेगी। कुछ देर बाद, लीजिए हमने जंगल पार कर लिया राजकुमार, और वह रहा ऊँचा पहाड़। उधर Sone Ka Mahal में जादूगर चामुंडा उन चारों को अपने जादुई गोले में साफ देख रहा था। वो तो ये मूर्ख मेरे महल तक पहुंचने का दुस्साहस कर रहे हैं, इन्हें रोकना ही होगा। जादूगर चामुंडा को बद, बदहवास देख पिंजरे में कैद सफेद चिड़िया खिलखिला कर हंस पड़ी। ही ही, दुष्ट चामुंडा मौत के मुंह तुम्हारे प्राण लेने आ रहे हैं, अब तुम नहीं बचोगे। चुप रह मूर्ख स्त्री, यह सब तेरे ही कारण हो रहा है। अगर अगर मुझे तेरी धूर्तता पहले ही मालूम होती तो मैं तुझे पिंजरे में पहले ही कैद रख छोड़ता, लेकिन देखती रहे मैं इन्हें कैसा मजा चखाता हूँ। और जादूगर चामुंडा ने हाथ में थमी मंत्र पढ़कर जमीन पर मारी। चामुंडा ने हाथ में थमी छड़ी मंत्र पढ़कर जमीन पर मारी, तुरंत धुएं का बादल सा उठा। महाकाल सामने आओ, हो हो। और, और उस धुएं में से एक भयानक राक्षस प्रकट हुआ। क्या हुक्म है मेरे मालिक? जाओ जल्दी जाकर मेरे दुश्मनों को समाप्त करो। जो आ गया, हे प्रभु उनकी रक्षा करना। इधर सावधान भाइयों, मैं देख रहा हूँ जादूगर महाकाल नामक राक्षस को हम पर आक्रमण करने के लिए भेज रहा है। चिंता मत करो छोटे भाई, मैं उससे निपटने के लिए बिल्कुल तैयार हूँ। और फिर जैसे उन्होंने उस ऊंचे पहाड़ को पार किया, वैसे जादूगर चामुंडा का महाकाल राक्षस एक विशाल का विशालकाय भयानक पक्षी का रूप धारण कर उन पर तेजी से झपटा। हे ईश्वर, कैसा भयानक है विशालकाय पक्षी है। चिंता न करे राजकुमार, देखते जाइए। और इससे पहले कि वह राक्षस रूपी भयानक पक्षी उन्हें कोई नुकसान पहुंचा पाता, भस्मा ने अपना मुख खोला और उसके मुख से आग की लपटें निकलकर पक्षी से टकराई। वाह ची! तुरंत ही वह भयानक पक्षी आग की लपटों से गिर उठा। दूसरे क्षण राक्षस रूपी अपने असली रूप में आकर जलता हुआ धरती पर गिरने लगा। वो मारा शाबाश भस्मा, आई हा हा। और धरती पर पहुंचते पहुंचते राक्षस राख के ढेर में बदल गया। जल्दी पवना राजकुमार और अपने भाइयों को लेकर तालाब के किनारे उतरा। तब दूरदर्शी बोला, राजकुमार मैं देख रहा हूँ जादूगर चामुंडा कुछ घबराया हुआ है और अपने जादुई गोले में हमारी एक एक हरकत देख रहा है। उसके निकट एक पिंजरे में सफेद चिड़िया कैद है। सफेद चिड़िया, वो तो उस दुष्ट ने सब कुछ जानकर उसे कैद कर लिया है।
उधर सोने के महल के भीतर उन शैतानों ने मेरे विशेष राक्षस महाकाल को मार डाला और अब मेरे महल में घुसने की योजना बना रहे हैं। अब अपनी खैर मनाओ चामुंडा, तुम्हारे ख्वाब मिट्टी में मिलने जा रहे हैं। एक सौ एक इंसानों का खून पीकर अमर बनने से पहले ही तुम उनके हाथे उनके हाथों मारे जाओगे। नहीं, ऐसा नहीं हो सकता, मैं उन सभी का खून पी जाऊँगा। वैसे भी मुझे अब केवल एक व्यक्ति की ज़रूरत है और वही एक व्यक्ति तुम्हारा खून पीने के लिए तुम्हारे तिलस्म महल में आ रहा है, तुम्हारे तिलस्मी महल में आ रहा है। आएँगे तो तभी ना जब मैं चाहूँगा। कैसे रोकोगे तुम उन्हें? देखते जाओ। तभी चंद्र देश की राजकुमारी वहाँ आई। प्रिय तुम? हाँ, मैंने सुना कुछ दुश्मन तुम्हें मारने आ रहे हैं। हाँ, लेकिन सब कुत्तों की मौत मारे जाएँगे। देखो इस गोले में। ओह। फिर जैसे चामुंडा ने उस गोले पर अपनी छड़ी घुमाई, उसमें राजकुमार और तीनों बोने भाई तालाब के किनारे खड़े दिखाई देने लगे। राजकुमार और तीनों बोनों को देख राजकुमारी अपने मन की प्रसन्नता दबाती हुई बोली, प्रिय चामुंडा, तुम्हें तुम इन्हें जल्दी से मारकर अपना इनका जल्दी से मारकर इनका खून पियो और अमरत्व प्राप्त करो। मैं तुमसे विवाह करने के लिए व्याकुल हूँ। बस कुछ इंतजार और करो प्रिय, अब जरा इनकी मौत का खेल देखो। क्या कर वह पुनः अपने जादुई गोले पर अपनी जादुई छड़ी घुमाने लगा। गुड़ गुम ती तुड़ तड़ाकू, दूतो सबक सिखाओ उन्हें। इधर दूरदर्शी महल के भीतर की एक एक खबर से राजकुमार को अवगत करा रहा था और वह हमें सबक सिखाने के लिए अपने दूतों को रवाना कर रहा राजकुमार। और सभी और अभी दूरदर्शी ने अपनी पूरी बात अपनी बात पूरी ही की थी कि उनके इर्द गिर्द सहसा सैकड़ों राक्षस प्रकट हुए। हा हा हो हो, अब नहीं बचोगे हो। घबराना नहीं राजकुमार, अभी मैं इनकी अक्ल ठिकाने लगाता हूँ। और अगले क्षण जादूगर के उन मायावी राक्षस ने जैसे ही राजकुमारी आदि पर आक्रमण करना चाहा, आ उफ हाय मरा बचाओ। पलक झपकते ही सारे राक्षसों को भस्मा ने भस्म कर दिया। शाबाश भस्मा, अब हमें महल में प्रविष्ट होना चाहिए। चलिए राजकुमार। लेकिन वे जैसे तालाब में उतरने को हुए, तालाब के पानी ने आग के लपटों का रूप धारण कर लिया और उन लपटों ने महल को चारों ओर से घेर लिया। वो अब महल में कैसे प्रवेश करेंगे? आप चिंता न करें राजकुमार, मैं अभी प्रबंध करता हूँ। पवना ने अपना मुख खोला और उसके मुख से तेज हवा निकलने लगी और देखते देखते आग की लपटें बुझ गई। तुरंत पवना तालाब में कूद पड़ा। चले आइए राजकुमार, अब कोई खतरा नहीं है। हाँ राजकुमार, यही मौका है चामुंडा पर आक्रमण करने का। वह बुरी तरह भयभीत हो चुका है। उधर Sone Ka Mahal के भीतर, अरे आग बुझ गई। ओह, वे तालाब में उतरने में सफल हो गए और वे यहाँ पहुँचते ही होंगे। दुष्ट मरने के लिए तैयार हो जाओ। चिड़िया राजकुमारी की बात सुन चामुंडा क्रोध से चीख उठा, नहीं ऐसा नहीं हो सकता, मैं सबको मार डालूँगा।
फिर उसने अपनी जादुई छड़ी ज़ोर से धरती पर पटकी। तुरंत बहुत से राक्षस उसके सामने प्रकट हुए। रक्षकों, जाओ और महल में प्रविष्ट होने वाले दुश्मनों को मौत के घाट उतार दो। जो आज्ञा हमारे आका, हे ईश्वर, इन, हे ईश्वर, उनकी रक्षा करना। और जैसे राजकुमार और तीनों बौने महल में प्रविष्ट हुए, जादूगर के रक्षकों ने उन पर आक्रमण कर दिया। राजकुमार और तीनों बौने भाई पूरी बहादुरी से उनका मुकाबला करने लगे। आ उफ हाय। देखते देखते बहुत से राक्षस उनके हाथों मारे गए। तुम इनसे निपटो दोस्तों, मैं उस दुष्ट चामुंडा को देखता हूँ। ठीक है राजकुमार, हम अभी इनसे निपट लेते हैं, आप उस दुष्ट से निपटिए। और राजकुमार अपने सामने आने वाले राक्षसों का सफाया करता हुआ तेज़ी से एक तरफ़ बढ़ गया, बढ़ चला। फिर शीघ्र ही वह उस कमरे तक पहुँचने में सफल हो गया जहाँ चामुंडा मौजूद था। अब तुम नहीं बचोगे दुष्ट जादूगर, तुम्हारा खेल समाप्त हुआ। पहले अपनी खैर मनाओ मूर्ख। जादूगर चामुंडा के जादुई छड़ी घुमाते बहुत से भयानक प्राणी वहाँ प्रकट हुए और चामुंडा के आदेश पर राजकुमार पर टूट पड़े। राजकुमार बहादुरी से उनका मुकाबला करने लगा। हा हा हा, उई। राजकुमार, इस तरह तुम इनसे मुकाबला नहीं कर सकते। चामुंडा का जादुई गोला तोड़ दो। चिड़िया की बात सुन तुरंत राजकुमार ने जादुई गोला उठा लिया। नहीं, और उसे पूरी ताकत से ज़मीन पर दे मारा। धड़ाम। गोले के टूटते सारे राक्षस पीड़ा से चीखते हुए अदृश्य हो गए। तभी चिड़िया फिर बोली, राजकुमार, इस दुष्ट की मौत इसके गले में पड़े हार में है, इसे उतार कर तोड़ दो। ओ नहीं। जादूगर क्रोधित और पिंजरे की ओर झपटा। ओ विश्वासघातनी, अब मैं तुझे ज़िंदा नहीं छोड़ूँगा। ठहर जाओ शैतान। मौका अच्छा है, मैं वह मैं वह हार इसके गले से उतार लूँ। और जादूगर ने जैसे चिड़िया रूपी राजकुमारी को क्रोध में पिंजरे से निकल निकाल उसकी गर्दन गर्दन मरोड़नी चाहिए। गजकुमारी ने उपयुक्त मौका देख किसी चतुर बाघनी की तरह झपट कर पीछे से उसके गले से हार खींच लिया। अरे वाह! आए। चंद्रिका के हाथ में हार आते राजकुमार प्रसन्नता से चीख उठा। शाबाश राजकुमारी, अब इसे तुरंत तोड़ डालो। नहीं नहीं, इसे मत तोड़ना, तुम जो कहोगी मैं करूँगा राजकुमारी। जादूगर चामुंडा बुरी तरह भयभीत तो उठा, परंतु राजकुमारी चंद्रिका ने उसकी बात की और कोई ध्यान नहीं दिया। दुष्ट, अब तुम्हें मौत से कोई नहीं बचा सकता, ले। नहीं, आई। और तुरंत हार के टुकड़े टुकड़े कर दिए। हार के टूटते चामुंडा के प्राण बखेर उड़ गए। जादूगर की मौत के साथ ही Sone Ka Mahal का तिलस्म टूट गया और चिड़िया एक अधेड़ सुंदरी के रूप में परिवर्तित हो गई। धन्यवाद राजकुमार, आखिर यह दुष्ट जादूगर आपके किए की सजा पा, अपने किए की सजा पा ही गया। ईश्वर का शुक्र है, अब हम इसकी कैद से मुक्ति पा गए।
तभी तीनों बोने भाई भी वहाँ पहुँचे। आओ दो, आओ आओ दोस्तों, तुम्हारा भी शुक्रिया। तुम्हारी सहायता से ही आखिर हम इस दुष्ट जादूगर को समाप्त करने में सफल हुए हैं। धन्यवाद राजकुमार, अब हमें देर न कर राजकुमार गजराज की खोज करनी चाहिए। तभी अधेड़ राजकुमारी बोल उठे, अपने भाई की चिंता मत करो राजकुमार, महल का तिलस्म टूटने के साथ ही अब उन्हें कोई खतरा नहीं रह गया। आओ मैं तुम्हें उनके पास ले चलती हूँ। हाँ चलो, मैं अपने भाई से मिलने के लिए अत्यंत व्याकुल हूँ, न जाने उस पर क्या बीती होगी। फिर अधेड़ राजकुमारी के साथ वे सभी एक तरफ चल दिए। शीघ्र ही चिड़िया राजकुमारी उन्हें लेकर उस स्थान पर पहुंची जहाँ बहुत से बहादुर युवकों के साथ राजकुमार गजराज भी कैद था। वे रहे राजकुमार गजराज वह अन्य कैदी। आहा भैया। कैद खाना कैद खाने का ताला तोड़कर राजकुमार सिंहराज ने उन सभी को मुक्त कराया। राजकुमार गजराज और सिंहराज आपस में गले लग गए। भैया। प्रसन्नता की अधिकता से दोनों की आंखों में आंसू बहने लगे। उसके बाद राजकुमार सिंहराज ने अपने भाई और अन्य कैदियों को दुष्ट जादूगर के मारे जाने तक की सारी कहानी सुनाकर अंत में कहा, आप अब आप सब आज़ाद हैं और अपने अपने देश व घरों को खुशी खुशी वापस जा सकते हैं। हम आपके आभारी हैं राजकुमार। राजकुमार सिंहराज की जय हो। राजकुमार सिंहराज जिंदाबाद। सारी कहानी सुनकर सभी सैनिक राजकुमार सिंहराज की जय जयकार कर उठे। उसके बाद सब, सभी से विदा ले राजकुमार सिंहराज अपने भाई गजराज, दोनों राजकुमारी और तीनों बोनों भाइयों के साथ अपने देश लौट पड़ा। जब वे सभी राजमहल पहुंचे तो दोनों रानियों ने अपने अपने बेटों को गले से लगा लिया। मेरे लाल, मेरे बेटे, माँ। राजकुमारों के वापस लौटने की खबर सुनकर पूरे देश में खुशी की लहर दौड़ गई। दोनों राजकुमारों को सही सही सलामत अपने सामने देख राजा सूर्यराज की भी सारी सारी बीमारी जाती रही। वे पहले की तरह ही स्वस्थ व प्रसन्नचलित उठे। शाबाश मेरे बहादुर बच्चों, मुझे तुम पर गर्व है। फिर एक दिन राजकुमार सिंह राज का विवाह राजकुमारी चंद्रिका से धूमधाम से संपन्न हुआ। चिड़िया राजकुमारी कुछ दिन वहां प्रसन्नता से गुजारने के बाद वापस अपने देश लौट गई। समाप्त दोस्तों, बहुत अच्छी कहानी थी, ज़रूर लाइक सब्सक्राइब करना।